हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। आज अपन ये समझेंगे कि w pattern कैसे बनता है, क्या उसकी बेसिक टेक्निक्स होती है। वैसे तो इसको ओवरऑल ब्रॉड वे में डबल बॉटम कहा जाता है। डबल बॉटम की एक स्पेसिफिक साइकोलॉजी होती है जो कि मैंने प्रीवियसली एक डेढ़ महीने पहले इसके बारे में वीडियो बनाई थी, आपको जो है सामने दिखाई दे रही है, ये वाली वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। तो कैसे डबल बॉटम बनता है इसके ऊपर मैंने प्रॉपर एनालिसिस कर चुका हूं। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि यहाँ पर डबल बॉटम के अलावा अगर w pattern में मार्केट मूव कर जाता है, अब डब्ल्यू कितने प्रकार के बनते हैं आप देखिए, मैं चाहूं जितना डब्ल्यू बना सकता हूं, W A, W A, W A, ये जो बना क्या था डब्ल्यू ए। तो मार्केट अल्टीमेटली चल कैसा रहा है, सिर्फ और सिर्फ आप ध्यान से देखेंगे डब्ल्यू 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 बना करके चलते चले जा रहा है। तो ये डब्ल्यू का कुछ स्पेसिफिक सिग्निफिकेंस है, इसके बारे में आज अपन चर्चा करेंगे। और इसी के साथ ही अब अपन किस पर एंट्री कर रहे हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक इस वाले चैनल को जाना है समझाया तो आप लोग क्या सीख रहे थे, आप लोग सीख रहे थे ऑप्शंस। ऑप्शंस में मेरा मानना है कि आप लोगों ने पूरी तगड़ी पकड़ बना ली है, पर अब मैं आपको टेक्निकल्स पर लेकर के जा रहा हूं कि टेक्निकल्स पे कैसे आपको मजबूती बनानी है। जब आप टेक्निकल्स पे मजबूती बनाएंगे तभी तो आप ऑप्शंस का यूटिलाइजेशन करके अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा के प्रॉफिट कमा पाएंगे। तो इसी के साथ ही अपन समझना शुरू करते हैं कि w pattern कैसे बनता है। तो देखिए, w pattern मतलब आपको अभी मैंने बहुत सारी चीजें जो बना के बताई उसी में से एक डब्ल्यू होता है। अब डब्ल्यू क्या चीज है, प्राइस ऐसे नीचे आ रही है, क्या ऐसे नीचे आती है? बिल्कुल भी नहीं। क्या ऐसे ऊपर जाती है? बिल्कुल भी नहीं। मैं आपको कैटेगरी बांट देता हूं, आपको दो प्रकार के डब्ल्यू मिलेंगे, बात खत्म हो गई। इससे ज्यादा दिमाग चलाने की जरूरत ही नहीं है कि कौन सा डब्ल्यू, कितना डब्ल्यू, कैसा डब्ल्यू। एक टाइप और दूसरा देखो, अभी आप बोलोगे अरे वाह मजा आ गया, ये आ गया अपना दूसरा टाइप। अब ये कितना भी नीचे जा सकता है, क्या है, डब्ल्यू है। ये दोनों प्रकार के ये डब्ल्यू है। ये वाला डब्ल्यू ये इंडिकेट करता है कि यहां पे हुआ है सेल ऑफ, कौन सा वाला, फॉल्स। अब थोड़ा सा अपन एडवांस जा रहे हैं, ये आ गई है वाइकॉफ की थ्योरी, मैं आपको वाइकॉफ में लेकर के जा रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, शांति से लर्निंग बनाते चले जाइएगा, आप समझ जाओगे। टाइम टेकिंग एक दिन में नहीं आती, एक दिन में किसी को आ रही होती तो बातें क्या आती। फॉल्स सेल ऑफ बनता है, यहाँ पर शेक ऑफ हो रहा है, क्या हो रहा है, किसका शेक ऑफ हो रहा है, देखना यहाँ पे क्या होता है। ये ये पैटर्न कैसे बनता है, सबसे पहले ये अज्यूम करना जरूरी है। ये दोनों पैटर्न क्या दर्शाते हैं और ये बनते कैसे हैं। मार्केट टूट रही थी, टूट रही थी, टूट रही थी, टूट रही थी, पैनिक सेलिंग आई, जिस वाले पॉइंट पे पैनिक सेलिंग आई, जहां से एब्जॉर्ब होगी वहां से आपको एक मूव दिखाई देगा। ये जो मूव होता है ये क्या कहा जाता है, ऑटोमेटिक रैली आती ही है, मतलब इसका आना कंपलसरी है। जैसे बड़ा बड़ा फॉल आएगा आपको एक ऑटोमेटिक रैली दिखेगी। ऑटोमेटिक रैली के बाद अब ये ऑटोमेटिक रैली क्यों आती है, जितने सेलर्स ऊपर से माल बेचते चले जा रहे थे उनको चाहिए प्रॉफिट बुकिंग, और जो सेलर्स लेट है, जो सेलर्स लेट है एक स्पेसिफिक टाइम के बाद, उनको मार्केट को ट्रैप करना है। और यहाँ पे जो एग्रेसिव बायर्स होते हैं, जो बड़े पोजीशंस बनाते हैं, जो स्मार्ट मनी होती है, वो यहाँ पे एंट्री करती है और एक बार मार्केट को ऊपर की तरफ दिखा के दिखाती है कि देखो चला, अब चल चुका है, अब आपको बाय करना है। यहाँ पे ट्रैप कराने आती है वो रिटेलर को।
उसके बाद आपको एक सेल ऑफ मिलता है। अभी सेल ऑफ कितना लंबा जा सकता है? ये सेल ऑफ बहुत लंबा जा सकता है, ये सेल ऑफ थोड़ा लंबा जा सकता है, ये पूरा नीचे तक ड्रैग कर सकता है। जी हाँ कर सकता है। अगर ज्यादा नीचे तक ड्रैग कर गया तो ये क्या बन जाएगा, ये ऑटोमेटिक रैली नहीं होगी। फिर ये जो है आपका क्या हो जाएगा, एक नॉर्मल करेक्शन हो जाएगा। अगर ये ऑटोमेटिक रैली होना है तो ये डिफरेंस ज्यादा नहीं होना चाहिए, इसकी एक लिमिट होनी चाहिए। अभी मैं आपको चार्ट पर लेके चलूंगा तो आप इसे और बेटर वे में भी अंडरस्टैंड कर पाएंगे। प्राइस यहाँ से नीचे नीचे की तरफ ड्रैग हो रही है। अब अगर इस वाले लो के नीचे प्राइस निकलती है तो उसे हम कहते हैं फॉल्स सेल ऑफ। और डराने के लिए गई थी। प्राइस को तीन से सात दिन के अंदर में वापस से ऊपर घूमना जरूरी है। कैसे ना कैसे प्राइस घूम ही जाएगी, प्राइस नीचे जाती दिखेगी और एक ऐसा बड़ा कैंडल दिखेगा आपको जो पूरा एक ही बार में वापस से कवर कर लेगा। अगर ऐसे कुछ सिचुएशन बन के आती है तो फॉल्स सेल ऑफ की कंडीशन बन चुकी है। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि इस सब में हमने करा क्या, अभी तक हमने पैसा कमाया किधर से? बस यही तो सवाल था अपना कि पैसा कमाएंगे किधर से। इतना सब नाटक में हमें कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ बैठ के देखना है। तुम नाटक करते रहो, हम बैठ करके देख रहे हैं। जब तुमने सारा नाटक कंप्लीट कर लिया और ऐसा सिनेरियो बना, अब मेरे को काम करना है, यहां से मेरा काम शुरू होता है। इस जगह से मैं स्विंग ट्रेडिंग के बारे में, इंट्राडे ट्रेडिंग के बारे में, जो कोई भी स्ट्रेटेजी बनाना उसके बारे में सोचूंगा। तो क्लियर कट आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हमारी वर्किंग शुरू कहां से होती है। तुमने जो कहानी करनी थी कर ली, जहां पे तुमको लड़ना था, बायर को लड़ना था, किसी को लात मारनी थी, किसी को घूसे मारना था, बुलिश टिकर था, सब हो गया। सारे काम कंप्लीट होने के बाद इस वाले पॉइंट पे अगर हमको जंप दिखाई देगा और ये जो नेकलाइन थी, इस नेकलाइन को मैं एज अ लेवल मान करके कि ये सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको जब प्राइस ब्रेक करके खड़ी होगी और यहां से जब मुझे प्रॉपर सिग्नल दिखना शुरू होंगे कि डोजी बनी, प्राइस ने होल्ड किया, टेस्ट किया और फिर ऊपर की तरफ मूव किया, जब ऐसे सिनेरियोज दिखाई देंगे तो हमारी एंट्रीज आना शुरू हो गई है। ये कौन सा था? ये था हमारा टी टू यानी कि टाइप टू। ये कौन सा वाला है? टाइप वन। टाइप वन में क्या होता है? टाइप वन में ये जो रिटेलर्स एंट्री कर रहे होते हैं और जो एग्रेसिव प्लेयर्स ने एंट्री करी होती है, प्राइस को वो सेल ऑफ करने की कोशिश करते हैं, पर यहाँ पर एग्रेसिव बायर्स उनको मिल जाते हैं और प्राइस को वो ज्यादा नीचे तक शिफ्ट नहीं होने देते हैं। यहाँ पर जो जोन होता है, जो स्पेसिफिक जोन होता है, जो मैंने आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करना सिखाया है, जो मैंने आपको सप्लाई जोन मार्क करना सिखाया है, डिमांड जोन मार्क करना सिखाया है, वो इस वाले जोन पे बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता होगा। यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप स्ट्रॉन्ग होता होगा, इस कारण से प्राइस यहाँ पे होल्ड हो जाती है और ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर देती है। सीधे चलेंगे चार्ट पर और अच्छे से क्लियर होगा। तो अब जो है अपन यहाँ पर चार्ट पर आ चुके हैं। चार्ट पे आने के बाद मैंने टाटा स्टील का ग्राफ लगाया है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारा मोटिव ये नहीं है कि मैं आपको पिक्चर परफेक्ट थ्योरी दिखाऊं, मैं चाहता हूं कि अपन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी लेके चलें। तो सीधे पर शुरुआत करेंगे कॉम्प्लेक्स से। करंट सिचुएशन को अगर आप देखें, प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ गिरी, होल्ड हुई, ये आई ऊपर की तरफ, रैली आई, जो मैं रैली की बात कर रहा था वो रैली मिलेगी, प्राइस को वापस से फॉल कराया और होल्ड करके और होल्ड करके ऊपर की तरफ मूव करा दिया। क्या ये दूर से देखने पर डब्ल्यू है? जी हाँ बिल्कुल, अगर आप इसको वीकली पर देखोगे आपको डब्ल्यू दिखाई देगा। ये कैसा डब्ल्यू है? ये ऐसा डब्ल्यू है जो मैंने आपको बताया था। ये कौन सा वाला डब्ल्यू है? टाइप वन वाला डब्ल्यू, जो भी अपन ने समझा। टाइप वन और टाइप टू में स्ट्रॉन्ग कौन है? दोनों ही बराबर स्ट्रॉन्ग है, इसमें कोई डाउट नहीं है।
दिक्कत क्या है कि हमें पैटर्न को आइडेंटिफाई करना है, बस ये दो प्रकार के डब्ल्यू इससे ज्यादा कुछ नहीं। अगर आपने सही तरीके से आइडेंटिफाई कर लिया, आप देखोगे लॉन्गर रन में पैसा बनेगा। कंडीशन क्या रही, यहाँ पर प्राइस को ये वाले जोन को होल्ड करना था, प्राइस यहाँ तक आई नहीं, ऊपर में होल्ड कर दी। ये मेरे लिए क्या हो गया, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया, क्योंकि प्राइस यहीं से होल्ड हो गई। अब आप देखिए अगर ये लो टूटता है तो मुझे पता है प्राइस यहाँ तक आएगी और सेल ऑफ के लिए भी जा सकती है, तो मुझे कोई काम नहीं करना है। जब तक ये लो नहीं टूट रहा है मेरे पास क्या है, मैं कंटिन्यूअसली यहाँ पर पी शॉर्ट कर सकता हूँ, बुल पुट बना सकता हूँ, ऊपर के ट्रेड होल्ड कर सकता हूँ, लॉन्ग ट्रेड ले सकता हूँ। तो ये सारे सिनेरियोज ऐसे ओपन हो जाते हैं। तो यहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक बहुत ही गजब का कॉन्सेप्ट बैठता है। जब मैं मार्केट को ब्रॉड वे में देखता हूँ ऐसे हटके कि अच्छा ऐसा सिनेरियो बन रहा है, चार्ट ऐसा जा रहा है, चार्ट इधर से ऐसा कर रहा है और यहाँ से ऐसी सिचुएशन बन रही है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम जब वर्किंग करते हैं तो इस हिसाब से हम स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत अच्छे ट्रेड्स उठा पाते हैं। थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ेंगे। अब आप देखिए क्या ये डब्ल्यू है? हाँ है, क्योंकि प्राइस हमें क्या चाहिए, हमें बस प्राइस ऊपर से करेक्ट चाहिए। प्राइस ऊपर से करेक्ट हुई, उसके बाद उसने एक जंप लिया और जंप लेने के बाद उसने क्या किया, एक फॉल्स सेल ऑफ शेक, जो मैं आपको बोल रहा था। देखो शेक है यहाँ पर, हे शेक, आप ध्यान से देखो कि प्राइस नीचे आई, ऊपर की तरफ मूव करी और उसने शेक किया। पांच सात दिन की कंडीशन लगाओ, पांच सात दिन की कंडीशन, तीन दिन के अंदर में प्राइस ऊपर होल्ड हो गई। मैं क्लियर करके बता देता हूं। अब मैंने इसको जूम कर दिया है, प्राइस ऊपर से नीचे आई, जंप लिया, होल्ड करना चाहिए था, शेक किया, फॉल्स सेल ऑफ, जिसे मैं बात कर रहा हूं डराने के लिए फॉल्स सेल ऑफ। और उनको ये पता है ये कैंडल क्यों मारते हैं, वो इसलिए मारते हैं क्योंकि उनको पता है यहाँ पे 99% पब्लिक अपना माल हमें दे देगी, 99% पब्लिक, क्योंकि आदमी को बहुत ज्यादा पैनिक होता है जब ऐसे शेयर कंटिन्यूस टूट रहे होते हैं, तो हर कोई तो यहाँ का बायर होता नहीं है ना हमारी तरह, हर कोई ऐसा बायर नहीं होता है। बाइंग कहाँ करता है, 99% लोगों की बाइंग यहाँ तेजी में चलते हुए यहाँ पे हो जाती है, फिर वो उसको बेचते नहीं है, वो सोचते हैं लॉन्गर टर्म का इन्वेस्टमेंट है क्यों बेचना है। फिर प्राइस जब नीचे आती है तो वो सोचते हैं यार एक बार बेच देना चाहिए, तो कोई यहाँ खाली कर रहा है, कोई यहाँ खाली कर रहा है, किसी ने यहाँ बाय किया है, तो उसको पैनिक होगा कि अरे प्राइस तो मेरे कॉस्ट पे आ गई है, काम करता हूँ एग्जिट कर देता हूँ, तो वो कॉस्ट पर आने पे एग्जिट करता है। तो ऐसे सिनेरियोज बहुत सारे लोगों के साथ बनते हैं, वो करंट सिचुएशन के कारण जो लोग माल को होल्ड कर जाते हैं ये उनका पैनिक होता है। उनको एक बार पैनिक कराया, प्राइस तीन से चार दिन के अंदर में घूम करके उस वाले जोन को होल्ड कर दी, जैसे ही होल्ड करी आपको पता है आपके लिए क्या आ गई है, यहाँ से इस वाले ब्रेकआउट पर एंट्री आ गई है। अब एंट्री कैसे करना है ये मैं ऑलरेडी मेरे बहुत सारे वीडियोस में बता चुका हूं, क्योंकि आप अब एक्सपर्ट हैं किस चीज के लिए, ऑप्शंस के लिए। आपको पता है कि कब आपको पी शॉर्ट करना है, कब आपको सी शॉर्ट करना है, ये सारे अपन ने कहां पढ़ेंगे, ऑप्शंस के मेथड में पढ़े हैं। जब अपन ऑप्शंस को एज अ बेस मान के चल रहे थे कि अपन ऑप्शंस को एकदम मजबूत कर देंगे तीन से चार महीने में, तो अपन ने सारे ऑप्शंस को प्रॉपर वे में मजबूत कर दिया है। अब अपन उधर चले यहाँ पर टेक्निकल को समझने और टेक्निकल के हिसाब से कौन कौन से ऑप्शन शॉर्ट करने। तो यहाँ पर मैं पुट ऑप्शन की बुल पुट बनाऊंगा, बुल कॉल क्यों नहीं बनाऊंगा, मुझे जाके एक्सपायरी चेक करनी है, ये रहा अप्रैल, ये रहा जून, तो मैं अभी एक्सपायरी के स्टार्टिंग में हूं, स्टार्टिंग में हूं, रिजल्ट पास में क्या सिनेरियो बनेगा, बुल कॉल। कहां से कहां तक, इस वाली रैली में मैं किस पे हूं, पुट पे। जैसे ही मार्केट ने करेक्शन किया और अब की बार अगर मोमेंटम के लिए रेडी और मुझे पता है मैं रिजल्ट के पास में हूं, तो किस पे जाऊंगा, बुल कॉल पे। तो ऐसे सिनेरियो पे तेजी क्यों करनी है, क्योंकि मुझे क्लियर कट दिख रहा है जो मेरी फॉल्स सेल ऑफ वाली कंडीशन थी वो पूरी हो गई है। तो इस हिसाब से जो है मार्केट वर्किंग करती है। w pattern का ये शानदार इस्तेमाल होता है, इंट्राडे में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी, जितने बड़े टाइम फ्रेम का आप एनालिसिस करेंगे आप उतने एक्सपर्ट होंगे। इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि अभी एकदम से इंट्राडे पे ना कूदें और पहले इसको बड़े टाइम फ्रेम पे अपने स्विंग बेटर करने के लिए, अपने इन्वेस्टमेंट बेटर करने के लिए इस्तेमाल करें और फिर समय के साथ जाकर के आप इसको निफ्टी पर जाके अप्लाई करें। एक और चीज, इस वाले मेथड से ऑप्शन के प्रीमियम को देख करके बाइंग करना मत शुरू कर देना कि मुझे तो पता था कि ऑप्शन का प्रीमियम ऐसा आ रहा है और अब देखो ऐसा नीचे गया और ये फॉल्स सेल ऑफ है, वो कोई फॉल्स वॉल्स नहीं है, उस ऑप्शन को होना जीरो है। तो अपना तेज दिमाग का उपयोग ना करें। ऑप्शन पर मैंने ऐसा बोला ही नहीं है कि ये थ्योरी काम करेगी। किस पे काम करेगी? स्टॉक पे, इंडेक्सेस पे, वहां जाके इस्तेमाल करो। और एक और चीज है, डब्ल्यू कब बनता है? जब मार्केट गिर रही होती है नीचे के साइड में। अभी हाल कहां है मार्केट? बुलिश मार्केट है, एकदम शानदार तरीके से ऊपर जा रही है। तो भविष्य में जब ऐसे गिर करके नीचे करेक्शन आएगा और उस करेक्शन में आपको जब स्टॉक उठाने का मौका आएगा तब आपको ऐसे डब्ल्यू को ढूंढना है। तो इस हिसाब से जो है डब्ल्यू पर वर्किंग करी जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा। और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।